Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, IEX के ऊपर मैं काफ़ी समय से आपको बचाते हुए आ रहा हूं, क्योंकि कई लोग कई ऊपर प्राइसेस पे, ऊपर प्राइस पे यहाँ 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 कहाँ बोले वहाँ IEX के अंदर पिछली बार जो हुआ है रैली, उसे देखकर स्टॉक के अंदर एंट्री ले रहे थे। पिछली बार मैं आप लोगों को यहाँ पे एग्जिट करवा दिया था। यहाँ पे एग्जिट करवाने का रीज़न भी मैं आपको समझा चुका था कि हमारे लिए ये मेजर ब्रेकडाउन लेवल है। अगर ये ब्रेकडाउन लेवल ब्रेक हो रहा है तो मैं स्टॉक को बिलो 120 के नीचे देख रहा हूँ। ये वाला ब्रेकआउट में एग्जिट करवा दिया था। अभी IEX काफ़ी समय से एक साइडवेज मूव लेके चल रहा है, जिस साइडवेज मूव के अंदर हम लोगों को अपॉर्चुनिटी मिल सकती है स्टॉक के अंदर आगे रैली की, आगे रैली की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो उसी के बेसिस पे मैं आज बात करने वाला हूं। एंड आज मैं आपको ये भी बोलने वाला हूं कि स्टॉक के अंदर एंट्री कहां पे करनी है और इसका मेजर ब्रेकडाउन लेवल कौन सा है और ये ब्रेक करेगा तो स्टॉक कहां पे जाने वाला है। पर आज मैं अपॉर्चुनिटी नहीं दे रहा हूं, बस आज आपको मैं इतना बोलने वाला हूं कि स्टॉक को वॉच लिस्ट लगा लो। IEX के अंदर हम लोगों को आगे की रैली थोड़े समय में मिलने वाली है। जब अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही थी एग्जिट करवा दिया, अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो अभी मैं एंट्री के ऊपर बात कर रहा हूं दोस्तों। एंड ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है जो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आपको कोई क्वेरी है रिगार्डिंग आपके पोर्टफोलियो स्टॉक्स पे, अगर आप प्रीमियम ग्रुप या लर्निंग सेशंस ज्वाइन करना चाहते हैं तो दोस्तों आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो। स्टॉक के अंदर मेजर ब्रेकडाउन लेवल ये है एंड ब्रेकआउट लेवल ये है, आपको दिख रहा होगा, राइट। अभी यहाँ पे प्रीवियस टाइम इसने रिजेक्शन दिया, यहाँ पे प्रीवियस टाइम इसने सपोर्ट पकड़ा और ये अपना ब्रेकडाउन लेवल मेन है, इंपॉर्टेंट ब्रेकडाउन लेवल है ये, बिकॉज ये लेवल ब्रेक करके 200 EMA के ऊपर क्लोजिंग देगा। फॉर एन एग्जांपल मैं आपको अपना ये वाला दिख रहा है, सपोर्ट देगा, सपोर्ट देते हुए अपने प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल को ब्रेक करेगा, जैसे यहाँ पे ब्रेक किया था वैसे ब्रेक करेगा तो IEX में हम लोगों को काफी आगे का रैली देखने को मिलेगा। जो रैली मैं देख रहा हूँ 204 से लेके 235 तक, 204 से लेके 235 तक। वो मेजर लेवल कौन सा है दोस्तों? वो मेजर लेवल ये है 152 से लेके स्टॉक 155 के लेवल के इन बिटवीन रेसिस्टेंस लेना चाहिए या इस लेवल को ब्रेक करना चाहिए, तो आगे की रैली देखने को मिलेगी। और आगे की रैली अगर ये लेवल्स को ब्रेक करके देखने को मिल रही है तो मैं डेफिनेटली वीडियो भी अपलोड करूंगा। एंड इस तरीके से मैं अपने फ्री टेलीग्राम ग्रुप में एंड अपने पेड ग्रुप में, प्रीमियम ग्रुप में, हर तरीके से मैं इस तरीके से पोजीशन देता हूँ। वो पोजीशन मैं आपको अपने फ्री टेलीग्राम ग्रुप चैनल पे दे दूंगा। अब मेजर लेवल कौन सा है, 152 से लेके 155 का मेजर ब्रेकडाउन लेवल है जो हमारे लिए ब्रेकआउट के जैसा काम करेगा दोस्तों। तो मैं सिंपली सजेस्ट करता हूँ, अभी भी जो भी रिसेंट लेवल्स पे होल्ड कर रहे हैं होल्ड करिए। अगर 134 लेवल का IEX ब्रेक कर रहा है, मैं जैसे बताया था 120 के बिलो स्टॉक में लेवल्स देख रहा हूँ, तो मैं वो, वो भी अपडेट कर दूंगा। तो सिंपल ही सजेशन है, ये वाला लेवल ब्रेक होने दो, हम लोग काम करेंगे। जब तक ये वाला लेवल ब्रेक नहीं होगा हम लोग स्टॉक के ऊपर काम नहीं करेंगे। अभी के लिए नो ट्रेडिंग जोन है, पर जो ऑलरेडी खरीदे बैठे हैं होल्ड करिए। 134 लेवल ब्रेक हुआ तो निकल जाइए दोस्तों। ये मेरा अपडेट था IEX पे। अगर आपको स्टॉक के ऊपर एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.